मध्य प्रदेश के बदलते सियासी घटनाक्रम पर इस वक्त पूरे देश की नजर है। लोगों में इस बात की काफी उत्सुकता है कि क्या बीजेपी कर्नाटक की तर्ज पर एमपी में भी ऑपरेशन लोटस चलाकर एक और राज्य में कांग्रेस की सरकार गिरा देगी। सत्ता को लेकर जहां कांग्रेस का शोर है, तो वहीं बीजेपी नेताओं की खामोशी कई संकेत दे रही है। देखिए खास रिपोर्ट। प्रदेश में चल रहे सियासी उठापटक के बीच भाजपा कांग्रेस दोनों खेमों में हलचल मची हुई है। जिन विधायकों की बीते एक साल से ना मंत्री सुन रहे थे और ना अफसर, बीते चार दिन की सियासी सरगर्मी में अब वे खुद सरकार बन गए हैं। उनकी खूब मान मनोबल हो रही है। मुख्यमंत्री Kamalnath और दिग्विजय सिंह ने शुक्रवार को लगभग सभी विधायकों से बातचीत की। राजधानी भोपाल में सीएम हाउस इन दिनों कांग्रेस की रणनीति का केंद्र बना हुआ है। सरकार के तमाम मंत्री और दिग्गज नेता सभी कार्यक्रमों को निरस्त कर वहां डेरा डाले हुए हैं। हालांकि सीएम Kamalnath और दिग्विजय सिंह का कहना है कि उन्होंने बीजेपी के नापाक इरादे को असफल कर दिया है।
सौ प्रतिशत। सर, दिग्विजय सिंह जी की पांच साल पूरे चले, सात डेढ़ साल हो गए। ये तो कहते तीन महीने नहीं चलेगी, छह महीने नहीं चलेगी, सात महीने चलेगी। सवा साल तक हम लोगों ने किया है। प्रदेश में सेवा की है, किसानों के कर्जे माफ किए।
रोज आ रहा है, एक आए, दो आए। मैंने बार बार कहा है कि Kamalnath जी की सरकार मजबूत है, पूरे पाँच साल करेगी, उसके बाद चुनाव होंगे, फिर जीत के आएंगे। और जब भी फ्लोर टेस्ट होगा तो पिछली बार दो का Kamalnath जी की नीतियों पे समर्थन किया था, अब उससे बढ़ के समर्थन करें।
वहीं दूसरी तरफ भाजपा के रणनीति का केंद्र देश की राजधानी दिल्ली बना हुआ है। दिल्ली में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के घर पर शुक्रवार को तमाम कद्दावर भाजपा नेता जुटे। पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा के प्रतिनिधि के तौर पर धर्मेंद्र प्रधान, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, पूर्व प्रदेश संगठन महामंत्री अरविंद मेनन, प्रहलाद पटेल और नरोत्तम मिश्रा शामिल हुए। मौजूद सियासी घटनाक्रम के बीच राज्य के अहम भाजपा नेताओं का राज्य से नदारद होना और इस मामले पर रहस्यमयी चुप्पी ओढ़ना कहीं राज्य की राजनीति में आने वाले तूफान से पहले खामोशी तो नहीं, क्योंकि जानकार मान रहे हैं कि फिलहाल सरकार के ऊपर से संकट टला है, समाप्त नहीं हुआ है। कुल मिलाकर आने वाले दिनों में प्रदेश की सियासत में कई और दिलचस्प घटनाक्रम देखने को मिल सकते हैं। अब ये देखने वाली बात होगी कि प्रदेश में सियासी ऊंट किस करवट लेता है। Bureau report, MP news, Bhopal.